Anj news media में आपका स्वागत है। Welcome back. मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज सीएम पद से दिया इस्तीफा। निवर्तमान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कल यानी 10 अगस्त को दोपहर 2 बजे लेंगे शपथ। बिहार की बड़ी खबर, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने पद से दिया इस्तीफा और राजद का थामे दामन। बीजेपी को जी झटका, बीजेपी को लगी बड़ी झटका। नीतीश कुमार अब राजद से मिलकर बनाएंगे सरकार, mahaghatbandhan का थामे दामन। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक बार फिर से पलटी मार दिए हैं, पलट गए वो अपने सिद्धांत से और फिर mahaghatbandhan के साथ मिलकर वे सरकार बनाने के लिए तैयार हैं। इसके लिए वे राजभवन आज गए और राजभवन में उन्होंने अपनी इस्तीफा सौंप दी। इस्तीफा सौंपने के बाद मुख्यमंत्री ने उन्हें एक सौ चौसठ विधायकों वाली दावा का लिस्ट भी थमा दिए कि एक सौ पैंसठ विधायक के बहुमतों के साथ वो बिहार में कल सरकार बनाएंगे और कल ही वे शपथ लेंगे। कल दोपहर दो बजे वे मुख्यमंत्री पद का पुनः आठवीं बार शपथ लेंगे और उनके साथ उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेंगे तेजस्वी यादव और कैबिनेट का विस्तार कुछ दिनों के बाद होगा, ऐसी संभावना है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज सीएम पद से इस्तीफा दे दिया। राज्यपाल फागू चौहान को इस्तीफा सौंप दी। अब बीजेपी से टूटा गठबंधन, इसी से बीजेपी को लगा बड़ा झटका। एक सौ चौसठ विधायक के साथ उन्होंने सरकार बनाने का दावा पेश किया राज्यपाल के पास। आरजेडी का फिर से दामन थाम लिए हैं नीतीश कुमार और mahaghatbandhan के साथ गठबंधन के साथ वे सरकार बनाएंगे और इस गठबंधन में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पुनः सरकार बनाएंगे और खुद मुख्यमंत्री के पद पर आसीन होंगे। इस्तीफा देने के बाद तेजस्वी के घर पहुंचे नीतीश कुमार। बिहार में फिर नीतीश कुमार की सरकार होगी, फिर होगी उन्हीं की सरकार। यानी फिर पलट गए नीतीश तो फिर से उनकी सरकार अब राजद के साथ बनेगी और उनके साथ इस बार कांग्रेस भी शामिल होगी। निवर्तमान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कल 10 अगस्त को दोपहर 2 बजे दिन में वे शपथ लेंगे और एक सादे समारोह में राज्यपाल भवन में वे शपथ लेंगे। उनके साथ उप मुख्यमंत्री के रूप में, डिप्टी सीएम के रूप में तेजस्वी यादव शपथ लेंगे। तो कल होगा राजभवन में शपथ समारोह और वह भी सादे समारोह के रूप में होगा और उसी सादे समारोह में मुख्यमंत्री पद का शपथ लेंगे आठवीं बार नीतीश कुमार जी और उनके साथ डिप्टी सीएम के रूप में शपथ लेंगे तेजस्वी यादव। सूचना ऐसी है कि नीतीश कैबिनेट का विस्तार कुछ दिनों के बाद होगा। नीतीश कुमार जी पुनः लालू जी का दामन थाम लिए हैं और उनके mahaghatbandhan के साथ मिलकर पुनः सरकार बनाएंगे। तो बिहार के लिए सबसे बड़ी खबर है जिसे आप देख रहे हैं। कल मुख्यमंत्री आठवीं बार शपथ लेंगे मुख्यमंत्री पद का और इस बार mahaghatbandhan के साथ फिर से शपथ लेंगे। इस बार उनकी सरकार mahaghatbandhan के साथ चलेगी। बिहार में नए तरह से फिर बदलाव की उम्मीद जगी है और इसी उम्मीद पर सरकार फिर से काम करेगी। पीछे की जितनी भी बातें थी उसे भुलाकर नए तरीके से बिहार को नए तरीके से सृजित करने में जुटेगी नीतीश सरकार और mahaghatbandhan के तालमेल के साथ बिहार को विकास में जुटेगी सरकार। पलटते पलटते फिर पलट गए नीतीश कुमार और इस बार फिर mahaghatbandhan के साथ तालमेल बिठाकर वो सरकार बनाने के लिए तैयार हैं। वे कल शपथ लेंगे और शपथ के बाद फिर बिहार का नए तरीके से विकास में वे जुट जाएंगे। mahaghatbandhan के विधायकों बिहार में फिर नीतीश और फिर नीतीश होंगे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री का सितारा इस तरह से चमकता हुआ नजर आ रहा है कि वे फिर पलट जाते हैं और पलटकर पुनः वे सरकार में वापस आ जाते हैं। बस ये किस्मत का सितारा चमकते हुए चल रहा है जिससे बिहार में बदलाव की फिर से उम्मीद है और इस बार mahaghatbandhan के साथ मिलकर वे बिहार की सत्ता को आगे बढ़ाएंगे, जिसमें कांग्रेस की भी अहम भूमिका होगी। चूंकि कांग्रेस पार्टी और राजद तथा अन्य पार्टियां उनके साथ हैं। ये ग्राउंड रिपोर्ट आप देख रहे हैं अशोक कुमार अंज के साथ। Anj news media की ये प्रस्तुति है। खबरों से अपडेट रहने के लिए आप देखते रहें Anj news media. Thank you.